Good morning, today is 9th of December 2017 and we are going to discuss the articles of the Hindu सबसे बाद नजर डाल लेते हैं कौन-कौन से articles आज हम discuss करने जा रही हैं पहला article यहाँ पे लव जिहाद के नाप पे murder से समंदित हैं नहीं important exam के लिए नहीं discuss करेंगे उसके बाद नीचे यह article transgender के issue से समंदित है 30 November को हमने transgender के issue को समझा था आल्मोष्ट सभी वही points हैं लेकिन अपनी तरफ से कुछ extra points डाल के हम transgender के issue को detail से समझेंगे उसके बाद यहाँ पे बीच में जो यह बड़ा article है जेरुस्रम से समंदित है दो दिन points नए हैं, discuss करेंगे इस article को नीचे इस article में एक ही बात कही गई है focus किया जा रहा है, हमारे स्रीर में जो pathogens है यानि रोगों के लिए responsible जो bacteria इत्यादी होते हैं उन पे अगर medicines का कोई असर ना हो तो उस situation को कहते हैं, anti-microbial resistance और यह तब होती है, जब हम या तो anti-biotics को unnecessary बहुत ज़्यादा खाते हैं या फिर अपने इलाज को पूरा नहीं करवाते लेकिन इस article में writer के दोरा एक बात कही जाती है कि देखो, hospitals क्या फिर drug maker जो companies है वो पानी को बहा दे जाया है environment में तो environment में जो bacteria है वो भी responsible होते हैं हमारे स्रीड में anti-microbial resistance के लिए यानि वो situation जब antibiotic से इन दवाईयों का हमारे स्रीड पर कोई असर नहीं होता तो इसलिए विभिन देशों की सरकारों को इस चीज़ पर भी ध्यान देना चाहिए कि hospitals या फिर drug makers जो company है वो waste को इस परकार से environment में न छोड़ें ताकि जो bacteria हैं वो anti-microbial resistance को न डेवलप करें तो बस एक ही बात है research का article है ज्यादा important point नहीं है इस point को आप use कर सकते हो anti-microbial resistance से सम्मंदित अगर कोई question आता है तो उसके बाद आज Saturday है Ground Zero आया है important article नहीं है काफ़ी सरी factual detail है नहीं discuss करेंगे दो articles important articles हम आज discuss करेंगे एक live mint का export sector से समंदित important article है और एक article हम discuss करेंगे Indian Express का Indian Express का article है parliamentary committee के बारे में एक अलग से parliamentary committee बननी चाहिए पुरदेस की macro economy को monitor करने के लिए चलिए discussion स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम दिसकर सरेंगे Jerusalem City से समंदित जो विवाद है पहले आप location देख लीजिए Jerusalem की map में यहाँ पे है Jerusalem यह East Jerusalem है यह West Bank का जो इलाका है वो Palestine का है इवन यह जो Gaza Strip है यह Palestine का इलाका है और यह बचा हुआ सारा इलाका है यह Israel का है परसो हमने डिसकर्स किया था कि 1947 में जब UN partition करता है दोनों का इसराइल का और Palestine का तब UN डिसाइड करता है Jerusalem City जो है वो इंडिपेंडेंट रहेगी UN एड्मिस्टर करेगा यह dispute territory है इसलिए UN एड्मिस्टर करेगा लेकिन उसके बाद ही स्टार्ट हो जाता है अरब कंट्रीज और इसराइल के बीच में तो उस युद में जो Jerusalem का Western पार्ट है यानि ये पार्ट है उस पे कबज़ा कर लिया जाता है इसराइल के द्वारा और जो Eastern पार्ट है इस सिटी पे Jordan कबज़ा कर लेता है यानि Western पार्ट इसराइल के पास और Eastern पार्ट जेरुसलेम का Jordan के पास तो देखो 20 साल तक तो ऐसा ही चलता है लेकिन उसके बाद 1967 में 1967 में फिर से युद होता है इसराइल और अरब कंट्रीज के बीच में उस युद में Eastern जेरुसलेम का वो हिस्सा जो पहले Jordan के पास में था उसे भी इसराइल कैप्टर कर लेता है यानि आल्मोश्ट पूरा का पूरा जो जेरुसलेम सिटी है वो इसराइल के अंडर आ जाता है तो उसके बाद सेटलमेंट्स स्टार्ट की जाती है इसराइल के द्वारा अब ही फिलाल देखो जो बड़े गवर्मेंट ओफिसीज हैं इसराइल के जैसे वहां का पार्लियमेंट, पढ़ालमंत्री निवास, राष्टरपती निवास या बड़े ओफिसीज वो सारे हैं जेरुसलेम सिटी में इस जेरुसलेम में सेटलमेंट्स भी काफ़े ज़ड़ा बढ़ा ही जा रही है तो बाद में एक रेजुलेशन पास किया गया इसराइल की पार्लियमेंट में 1980 में, कि जेरुसलेम पूरी की पूरु जेरुसलेम, यानि West जेरुसलेम और इस जेरुसलेम मिला के पूरी जेरुसलेम Israel की capital ना माने तो अब देखो जातर जो days है, वो Tel Aviv को Israel की capital मांते हैं इसको मानते है Israel की capital लेकिन अब USA ने माना है Jerusalem को Israel की capital लेकिन USA का यह step Israel और Palestine की beast-peace process के लिए कही न कही बहुत बड़ा धक्का है आर्टिकल कहता है कि अगर देखो Trump को मानना ही था जेरुस्लम को इस्राइल की capital तो कम से कम कुछ commitment लेनी चाहिए थे इस्राइल से कि वो peace negotiations के लिए कुछ न कुछ बात आगे करेंगे यानि कुछ न कुछ पलेस्टीन को leverage देंगे ताकि peace establish की जासके क्योंकि देखो पहले जो भी राष्टरपती रहे हैं अमरीका के उनके efforts की वज़े से ही इस्राइल ने कोसिस की है peace establish करने के लिए otherwise इस्राइल हर एक देश की बात नहीं मानता थोड़ा बहुत अमरीका से ही pressure feel करता है इस्राइल और पूरप में जो अमरीका के राष्टरपती थे उन्होंने ही इस्राइल को pressurize किया था peace negotiations को आगे बढ़ाने के लिए तो टरम्प को ये कोसिस करनी चाहिए थी अगर Jerusalem को capital मानना ही था तो कम से कम इस्राइल से कुछ commitment लेते कि भाई आप कुछ करो peace establish करने के लिए लेकिन टरम्प ने ऐसा कुछ भी नहीं किया और जबकि environment बिल्कुल सही था peace establish करने के लिए क्यों क्योंकि देखो ये जो गाजापटी है यहाँ पे वर्दसव है हमास का हमास एक militant organization है ये militant organization कहती है कि हम पूरे के पूरे इसराइल को खतम कर देंगे जूस को खतम कर देंगे लेकिन इस militant organization का भी हाल ही में stand काफी moderate हुआ है हमास ने भी कहा था हाल ही में कि हम 1967 के border को मानने के लिए तयार है यानि ये लगने लगा था कि अब peace establish करने के लिए कुछ न कुछ होगा लेकिन इसी बीच अब टरंप ने Jerusalem को इसराइक की capital मान लिया है तो peace process के लिए बहुत बड़ा धगका है तो ये पूरा article था Jerusalem के बारे में चलते हैं अगले article की तरफ अगला article export sector से समर्दित है GS paper 3 में इंडियन economy growth topic के अडर कवर होगा ये article export sector किसी भी देश की economic growth rate के लिए एक important driver होता है बहुत सारी jobs भी create करता है export sector किसी भी देश में हमें देखा पिछले कुछ सालों में South Korea और China दोनों देश higher economic growth rate sustain कर पाए हैं export का इस चीज में एक एहम role रहा है इसलिए अगर इंडिया को export को boost करना है तो अपनी domestic companies को competitive बनाना होगा global economy के हिसाब से देखो कुछ experts के दवारा ये कहा गया कि चाइना में जो labor intensive manufacturing growth rate है वो slowdown होगी क्योंकि one child policy के करण वहाँ पे labor की अब चाइना में कमी है तो इंडिया उस space को जो चाइना के दोरा खाली किया गया है labor intensive manufacturing sector में इंडिया उस space को feel कर सकता है लेकिन ऐसा होता नहीं दिख रहा है चाइना के दोरा जो space खाली किया गया है labor intensive manufacturing sector में उस space को भरा जा रहा है बानादेश और वियतनाम की companies के दवारा इन दोनों देशों के द्वारा क्योंकि इन दोनों देशों की जो domestic companies हैं वो काफी competitive है और इंडिया की जो domestic companies हैं वो इन दोनों देशों की companies के मुकाबले में competitive नहीं है जैसे economic survey 2016-17 बात करता है एपरेल और footwear sector की यानि इन दोनों sectors में जो export है वो मंगा देश और वेतनाम का ज़ midterm review में काफी सारे फैसले लिये गए हैं ताकि export को boost के जासके अगर कुछ फैसलों पे हम चर्चा करें तो इस परकार से हैं कुछ specific sectors को incentive दिया जाएगा export को boost करने के लिए जैसे ready made garments और footwear हमने अब भी discuss किया कि हम age जो है वो खोर रहे हैं वियतनाम और बांगा देश की companies हम से आगे है ready made garments में और footwear में इसलिए हमने फैसला लिया है कि हम incentive देंगे इन दोनों specific sectors में हमारे exporters को इसके लावा सरकार ने ये भी decide किया कि कुछ specific sectors में companies input यानि raw material को procure करती है export के लिए तो उन पे duty नहीं लगेगी और logistics division बनाए गई है अलग से department of commerce के अंदर ताकि logistics को और ज़ export में किसी भी तरह की परिशानी ना हो अब देखो writer कहते हैं अच्छी बात है government ने इतने सारे steps लिये है export sector को strengthen करने के लिए बूश्ट करने के लिए क्योंकि world trade organization के इसाब जो trade volumes है वो बढ़ने वाले है 2017 में 2016 की अपिक्सा में लेकिन इंडिया को कुछ structural changes लाने होंगे अगर export sector को boost करना है तो कौन से ऐसा structural changes है जिनकी बात यहाँ पर writer कर रही है सबसे पहले आता है logistics sector सरकार को logistics sector में efficiency लाने के लिए कदम उठाने होंगे मालीजे मैं अपने गाउं में एक pen की factory open करता हूँ उस factory में बनता है pen और pen की demand है आस्टेलिया में आस्टेलिया से मेरे पास में order आता है कि आप हमें 1000 quantity pen भेज दीजिए वहाँ पे तो कितनी कम cost में और कितनी जल्दी मैं अपने गाउं से pen को भेज सकता हूँ आस्टेलिया में ये सब चीजे आती है logistics के अंदर तो सरकार को कोशिस करनी होगी कि export sector में जो export किया जाता है वो जल्द से जल्द हो और कम cost में ह तो इन सब steps में efficiency लानी होगी दूसरे number पे है economy of the scale देखो हमारी जो export companies है वो companies जो export करती है काफी small enterprises है as compared to Vietnam या फिर Bangladesh अगर देखो जो जितनी बड़ी company होगी उतना ही फाइदा होगा क्यों economy of the scale है वो बढ़ेगा business का simple सा funda है जो चीज जितनी बड़े quantity में उसको produce किया जाए लेकिन छोटी-छोटी companies हैं हमारे देश में और अब question ये उठता है कि वो बड़ी क्यों नहीं बनती बड़ी नहीं बनती क्योंकि वो labor last के कारण incentive नहीं है जो छोटी companies के मालिक है उनको उनको ये लगता है कि company बड़ी होगी तो labor last को follow करना पढ़ेगा और बहुत सारी दिख companies हैं वो competitive हो global economy के हिसाब से समझ गए तो ये दूसरा suggestion देते है राइटर तीसरा suggestion है protectionism के बारे में अब ही देखो बहुत से देश खास करके अमरीका इस परकार की policies अपना रहे हैं कि दूसरे देशों से कोई भी चीज ना मंगवाई जाए मालिजी अब इंडिया से कोई कर रहा है कि इंडिया से जो चीज import हो रही है और इंडिया जो चीज export कर रहा है उस पर किसी ना किसी तरह से tariff लगा दिया जाए यानि अमरीका के local लोग के लिए वो चीज महंगी पड़े तो ये जो policy है protectionism की ये इंडिया के export के लिए अच्छी नहीं है ना सिरफ इंडिया जो organizations है वहाँ पे भी इंडिया को जो like-minded countries है उनके साथ मिलके काम करना होगा और protectionism के विरुद आवाज उठानी होगी तो ये तीसरा suggestion है लास्ट suggestion है इंडिया को अपनी currency को भी competitive बनाना होगा एक example की साइटा से हम समझते हैं मान लीजे अभी 1 dollar is equal to 70 rupees और अमरीका वाले इं टोफी है तो कितनी टोफी इंपोर्ट कर पाएगा simple सा logic है simple सा math है 70 टोफी लेकिन आप देखो दोलर के मुकाबले रुपे का दाम बढ़ जाता है पहले 1 dollar is equal to 70 रुपी था लेकिन अब 1 dollar is equal to 60 रुपी है अब इस situation में अगर कोई अमरीका से टोफी इंपोर्ट करेगा इंड 60 तो देखो अगर रुपे का दाम बहुत जादा बढ़ जाता है डूलर के मुकाबले में तो वो export sector के लिए अच्छा नहीं है तो इंडिया को अपनी currency को भी competitive बनाना होगा ताकि export sector को boost किया जा सके तो यह सारे suggestions से हमने discuss किये इस परकार से export sector को boost किया जा सकता है अब question देख workforce के लिए jobs भी create कर सकता है export sector लेकिन आप यह बताइए क्या ऐसे challenges हैं जो इंडिया अभी face कर रहा है export front पे और उसके बाद government को क्या करना चाहिए अपने export को boost करने के लिए 250 words में आपको इस question का answer देना है आज का quote है you must not lose faith in humanity humanity is like an ocean if a few drops of the ocean are dirty the ocean doesn't become the dirty माहत्मा गांधी ने ये बात कही थी क्या मतलब है मानवता को compare क्या गया है ocean के साथ अगर देखो ocean की कुछ बूंदे खराब है तो इसका मतलब ये नहीं की पूरा का पूरा जो ocean है वही खराब है ठीक उसी परकार से अगर कुछ लोग का नेचर खराब है तो इसका मतलब ये ने की पूरी की पूरी जो मानम सबेता है वही खराब है एक सिंपल सा एक्जामपल हम लेते हैं देखो आज कल बहुत सारी ऐसे खबरे सुनने को आती है कि एक्सिडेंट हो गया लोग वीडियो बनाते रहें लेकिन हेल्प के लिए कोई नहीं आया इस परकार की खबरे आपने भी सुनी होगी लेकिन देखो ये सिरफ रेर इंसिडेंट है आम तोर पे आप गाउं में देख लीजे या फिर सेरों में भी देख लीजे लोग भाग के आते हैं मदद करने के लिए तो सिरफ उन रेर एक्सिडेंट के कारण की जहां पे कोई मदद करने के लिए नहीं आया आज हम ये जनलाइज करके ये कहा दें कि accident होने पे भी कोई भी human being मदद करने के लिए सामने नहीं आता ये सही नहीं है तो उन rare incidents के कारण उन rare boondhों के कारण पूरी जनलाइज statement हम नहीं दे सकते आज भी humanity बरकरार है आज भी जो मानवों के बीच में आपस का प्रेम है एक दूसरों को help करने की जो परवती है वो भी बरकरार है तो ये quote आप इस्तमाल कर सकते हो essay या ethics में एक और question आपको attempt करना है industrial growth rate has lagged behind in overall growth of GDP हुआ क्या था देखो जब LPG reforms आये 1991 के बाद तब देखो हमारी जो growth rate है वो तो तेजी से बड़ी लेकिन industrial growth rate नहीं बढ़ पाई इसके reasons बताने है आपको उसके लावा आपको ये भी बताना है कि industrial policy में health फिलाल में जो changes lie है सरकार क्या वो capable है क्या उन changes की साहिता से industrial sector में growth rate को बड़ावा दिया जा सकता है या फिर नहीं ये question का answer भी आपको देना है 250 words में चलते हैं अगले article की तरफ अगला article parliamentary committee से समझत है GS paper 2 में इस topic के under cover होगा ये article contest क्या है सुर्जीत भला ने कहा कि RBI के governor को एक साल में कम से कम दो बार parliament के सामने अपने आपको testify करना चाहिए ताकि देश की जो economy है उसका ठीक धंग से उसकी supervision होचके उसको monitor किया जासके अब writer यहाँ पर analyze करते हैं कि mechanism क्या है हमार देश में parliament में देश की economy को monitor करने के लिए तो दो mechanism है पहला debate की साहिता से parliament में जो debates होती है लेकिन ये दोनों mechanism कितने full proof हैं कितने कारगार हैं वो हम उनको analyze करते हैं पहले बात करते हैं पहले mechanism की debate की साहिता से क्या debate की साहिता से हम देश की national economy को monitor कर सकते हैं देखो इनका जबाब है नहीं क्योंकि देखो हमारे parliament में अब जो debate का star है level है काफी नीचे गिर गया है आखरी बार देश की economy को monitor करने के लिए debate हुई थी 2008 में 2008 में ठीक धंक से debate हुई थी चर्चा हुई थी कि देश की जो economy है वो किस परकार से perform कर रही है price rise यानि महिंगाई से समद्धी जो debate हो जाती हैं लेकिन substance नहीं निकलता कुछ भी कुछ facts भी दिये जाते हैं राइटर के द्वारा ये कहते हैं कि आजादी के बाद जो 50 से 60 तक का दसक था उस दसक में पारियामेंट में बजट session के दुरान जो debate होती थी वो चलती थी 123 गंटे लेकिन अब बजट session के दुरान जो debate होती है वो होती है सिर्फ और सिर्फ 40 गंटे तो आप खुद ही सोच सकते हैं कि कितनी कम debate होती है बजट session के दुरान तो पहला mechanism इनके हिसाब से कारगार नहीं है यानि debate जो एक mechanism है देश की economy को monitor करने के लिए वो कारगार नहीं है अब बात करते हैं दूसरे mechanism की क्या committees की साइथा से देश की economy को monitor कि जा सकता है parliament के थूँ ना क्यों कि देखो जो भी standing committees है हमारे parliament में economy को monitor करने के लिए वो particular ministry को monitor करती है particular ministry के legislations को expenditure को उनकी policies को monitor करती है लेकिन ऐसी कोई committee नहीं है जो पूरी की पूरी macro economy को monitor करे कि हमारी देश की जो economy growth rate है वो 7% है, 6% है, 5% है अगर कम है तो क्यों है, क्या दिक्कत है इन सब चीजों को monitor करने के लिए कोई पूरी committee नहीं है एक-एक करके जो standing committees हैं वो एक-एक ministry के साथ जुड़ी हुई है और उस ministry के expenditure को, legislation को और policy को supervise करती है और देखो बाकी के जो देश हैं जैसे UK, USA इन में इस तरह की committees हैं जो पूरे देश की macro economy को monitor करती हैं जैसे for example USA में जो दो houses हैं दोना houses की एक joint committee है ये joint economic monitoring USA की economy को monitor करती है उसी तरह से UK में भी economic affairs जो committee है वो UK की economy को monitor करती है अब जैसे Britain अलग हो रहा है European Union से तो क्या इसका impact होगा Britain की labor market पे उन सबी चीजों को देखा जा रहा है अभी इस economic affairs committee के दवरा तो इंडिया में भी इसी तरह की committee की आऊशकता है जो पूरी की पूरी macro economy को monitor करे देखे क्या खलत हो रहा है हमारी economy में उसी प्रकार से suggestion भी दे अब देखो ऐसा नहीं है कि पहली बार राइटर के दवरा इस्टर की आवाज उठाई जा रही है 2002 में जो commission आया था national commission to review the functioning of constitution अगला article transgender से समधित है GKS paper 2 में इस topic के undercover होगा ये article सबसे पहले याद कीजिए 30 November को हमने क्या discuss किया था 30 November को हमने discuss किया था कि 2014 में सबसे पहले सुप्रिंग कोट का judgment आया सुप्रिंग कोट ने आदेश दिया सरकार को कि आप transgender को उनके अधिकार देने के लिए एक कानून बनाईए तो 2014 में ही एक private बिल आया transgender को right देने के लिए और उसके बाद 2015 में सरकार के द्वरा एक bill पेस किया गया transgender को उनके अधिकार देने के लिए सरकार के द्वरा जो bill पेस किया गया था 2015 में वो bill ठीक ठाक था उसमें सिरफ एक कमी थी कि national level पे और state level पे transgender के लिए एक commission बनाने की जो बात कही गई थी 2014 के private bill में सरकार ने उसे नहीं माना था फिर भी 2015 का जो सरकार का bill था transgender को right देने के लिए वो bill ठीक ठाक था लेकिन सरकार ने उस bill को वापस ले लिया पारलेमेंट से फिर उसके बाद 2016 में फिर से एक bill reintroduce किया जाता है transgender को 2016 के bill में ये कमिया हमने discuss की थी आर्मोस्ट 11 महीने पहले 10 जनवरी 2017 को आर्टिकल आय था उस आर्टिकल में हमने discuss किया था क्या क्या कमिया है 2016 के bill में तो देखो कमियों की बात करें सबसे पहले तो definition में कमी है 2016 के bill में जो definition उठाली गई है वो Australian Sex Discrimination Amendment Act वहां से उठाली गई है अब ये जो definition है transgender की वो inclusive नहीं है इसको kind of pathological state बताया गया है यानि बीमारी से जूड़ी है किसी disease से जूड़ी है जबकि 2015 में जो सरकार ने definition दी थी transgender की उनको उनकी मर्जी बताया था कि आप अपने आपको male से भी identify कर सकते हैं female से भी identify कर सकते हैं तो सबसे पहले तो definition में ही कमी है उसके बाद 2016 में bill में कमी है reservation की 2014 और 2015 के bill में reservation देने की बात कही गई थी transgender को लेकिन 2016 के bill में ऐसा कोई provision नहीं है तीसरा point आता है कि देखो provision इस परकार से है 2016 के bill में कि सरकार को इस परकार से दिखाया जा रहा कि सरकार benevolent है जो transgender है वो पूरी तरह से सरकार की दया पर निर्बर हो जाएंगे जबकि ये सब चीजे उनके अधिकार हैं आप देखो दो act उठा लीजिए एक तो right of person with disabilities act या फिर mental health care bill 2016 इन दोनो acts में क्योंकि अब ये act बन चुके है इन दोनो acts में जो सरकार की language है वो कते ही इस परकार से नहीं है कि सरकार mercy show कर रही है इन पे लेकिन transgender से समंदी जो bill है उस bill में तो यूँ दिखा गया है कि सरकार बहुत ज़्यादा के लिए Supreme Court ने उनको आदेश दिया था Supreme Court का judgment है ये चोथा जो चीज है वो ये है कि देखो 2016 के bill में ये नहीं दिखा गया कि already जो provisions है जैसे कि marriage से समंदीत, adoption से समंदीत, succession से समंदीत, इन सभी acts में तो दो ही gender को recognize किया गया है एक male को एक female को अब अगर सरकार transgender से समंदीत अगर ये bill पास कर देती है, तो ये नहीं बताया गया है कि पहले already जो बहुत सारे laws हैं, ये जो हमने अभी डिसकस किया, special marriage act या फिर adoption access section act, उन सब पे क्या प्रभाव पड़ेगा, क्या उन सभी acts में transgender को recognize किया जाएगा ये नहीं किया जाएगा, चुकि अभी तक इन सभी acts में, बाकी की जो already acts हैं, उनमें तो दो ही sex को माना जाता है दो ही gender को माना जाता है, एक male एक female, समझ गे, तो clarification नहीं है 2016 के bill में पांचवा point है, IPC section 377 से समंदित IPC section 377 कहता है, दो genders के अलावा, यानि male और female के अलावा, जो भी genders है, उनको criminalize करता है IPC section 377 तो अब देखो, transgender को भी काफी बार harass किया जाता है IPC section 377 के नाम पे तो एक तरफ तो सरकार transgender के लिए उनके rights के लिए bill लेके आ रही है दूसी तरफ, IPC section 377 अभी भी उनको criminalize करता है तो ये situation काफी ज़्यादा हाश्यपद हो जाएगी, एक तरफ तो सरकार उस चीज को criminalize कर रही है और दूसी तरफ, transgender को उनके अधिकार देने के लिए bill लेके आ रही है तो सरकार को IPC section 377 में भी बदलाव करना चाहिए ताकि ये हाश्यपद situation पैदा ना हो तो अब देखो, इस bill पे काफी विवाद हुआ था, जब सरकार ये पिसले साल 2016 में bill लेके आई थी तो काफी विवाद, काफी controversy create हो गई थी तो उस controversy के दुरान सरकार ने कहा था कि हम एक committee घठीद करेंगे और committee जो recommendations देगी उन recommendations को हम bill में सामिल करेंगे, transgenders को अधिकार देने के लिए जो bill है उस bill में सामिल करेंगे लेकिन, लेकिन सरकार ने उस committee की कुछ भी recommendations को सामिल नहीं किया फिर से 2016 के bill को ring introduce किया जाएगा 2017 में अब winter session में समझ गए, तो ये देखिए, committee ने क्या recommendations दी थी, committee ने कहा था कि बहुत सारी खामिया है transgender की definition में आप इसे ठीक कीजिए और discrimination की definition है वो भी ठीक ठाक होनी चाहिए और transgenders की जो problems है उनको address करने के लिए एक address mechanism होना चाहिए, transgenders को reservation की देने क्याव सकता है उनको equal civil rights देने क्याव सकता है ये सब बाते की ही गई थी committee के द्वारा लेकिन सरकार ने इन committee की recommendations को नहीं माना और 2016 के bill को फिर से reintroduce किया जा रहा है तो ये पूरा transgenders का issue था जो हमने details से समझा सुलवात से देख लेते हैं आज हमने क्या क्या discuss किया सबसे पहले हमने Jerusalem से समंदीत जो मुद्दा था उसे discuss किया और दो तिन पॉइंट्स जो नए थे उनको भी discuss किया Indian economy से समंदीत हमने export sector को discuss किया और बात में हमने discuss किया एक parliamentary committee होनी चाहिए जो पूरे days की next economy को monitor कर सके supervise कर सके और सबसे last में हमने discuss किया transgender से समंदीत issue को तो ये थी हमारी आज की discussion फिलाल इस discussion में इतना ही thank you, thank you very much for discussion